दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग Pancott dsr capsule के बारे में पूरा डिटेल्स जानेंगे, जैसे ये कौन सी कंपनी की दवा है, इसके compositions क्या क्या हैं, इसके फ़ायदे और साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, इसके इस्तेमाल करने के तरीके और डोजेज क्या हैं और इसका प्राइस कितना है। तो दोस्तों, वीडियो को प्लीज़ आप लोग पूरा एंड तक जरूर देखें ताकि हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ जाए। तो चलिए दोस्तों, हम लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रणधीर, आप लोग का अपना YouTube channel medicine enquiry and health tips में स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, Pancott dsr capsule को स्टोकोट फार्मा प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। अगर हम लोग इसके composition की बात करें तो इसमें pantoprazole 40 एम जी और domperidone 30 एम जी होता है। अब हम लोग इस capsule के फायदे और इसके बेनिफिट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, Pancott dsr capsule का use gastroesophageal reflux disease, peptic ulcer, पेट में अल्सर और अपच जैसी स्थिति को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। तो चलिए हम लोग इसके फायदे और इसके प्रॉब्लम्स के बारे में थोड़ा और डिटेल्स में समझते हैं। दोस्तों, गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लेक्स डिजीज, जिसे शॉर्ट में गर्ड भी बोलते हैं, इस बीमारी में लोगों के सीने में जलन, गैस और खट्टी डकारें आने लगती है। तो इन समस्याओं को कंट्रोल करने के लिए Pancott dsr capsule का यूज़ लाभदायक होता है। इसके अलावा ये दवा शरीर में बनने वाले अत्यधिक एसिड की मात्रा को कम करके काम करता है। साथ ही ये दवा पेप्टिक अल्सर की बीमारी का इलाज करता है। पेप्टिक अल्सर की समस्या आमाशय और छोटी आंत के ऊपरी हिस्से में होता है। ये तब बनता है जब भोजन को पचाने वाला एसिड आमाशय और आंत की दीवारों को नुकसान पहुंचाने लगता है। इसके अलावा इस दवा का यूज पेट में अल्सर को ठीक करने के लिए भी किया जाता है। पेट में अल्सर यानी पेट की दीवारों में छाले पड़ जाते हैं और ये लंबे समय तक गलत खान पान और गलत दिनचर्या के कारण हो जाता है। कभी कभी तो पेट के छाले घाव का भी रूप ले लेते हैं। और इसके अलावा अपच, एसिडिटी और पेट की परेशानी को कंट्रोल करने के लिए ये दवा अत्यंत लाभकारी है। इस दवा को डॉक्टर लंबे समय तक भी यूज करवा सकते हैं। और इस दवा के यूज करने के समय आप ज़्यादा खट्टा, तीखा, मसाले वाले फूड्स और चाय कॉफ़ी का यूज कम करेंगे तो आप अपनी प्रॉब्लम से जल्द ही छुटकारा पा सकते हैं। तो दोस्तों, जनरली इस capsule के इतने सारे यूजेज हैं। अब हम लोग इस capsule के साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इसके साइड इफ़ेक्ट हैं दस्त होना, पेट में दर्द होना, पेट का फूलना, मुंह का सूखना और सिर दर्द होना। इतने सारे इसके साइड इफ़ेक्ट दोस्तों रेयर है, जल्दी होते नहीं हैं। होने से अपने डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करिएगा। अब हम लोग इस capsule के इस्तेमाल करने के तरीके और इसके डोजेज के बारे में जानते हैं। तो दोस्तों, इस capsule को जनरली सुबह और शाम दोनों टाइम खाली पेट लेना है। इस दवा से बेहतर रिजल्ट के लिए इसे नियमित सही समय पर डेली इस्तेमाल करें। साथ ही आपको उन चीज़ों को भी खाने में अवॉइड करना है जो गैस और एसिड की मात्रा को बढ़ाते हैं। अब हम लोग Pancott dsr capsule के प्राइस के बारे में जानते हैं। तो इसका प्राइस एक सौ बीस रुपये पर दस capsule है। दोस्तों, ये दवा का अभी का वर्तमान कीमत है। समय के अनुसार दवा के कीमत में बदलाव हो सकता है। ये capsule आपको नज़दीकी मेडिकल स्टोर में मिल सकता है। साथ ही इसे आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग को इस वीडियो से रिलेटेड हर एक चीज़ आसानी से समझ में आ गई होगी। फिर भी अगर आप लोग के मन में किसी तरह का सवाल या सुझाव है तो please comment section में ज़रूर पूछें, हम उसका time to time ज़रूर रिप्लाई करेंगे। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे channel medicine enquiry and health tips को subscribe कर दें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
तब तक दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।